Hello friends, Radhe Radhe, welcome to my channel Sakhi crochet. आज हम बनाएंगे बहुत सुंदर और प्यारी सी ड्रेस। ये मैंने पाँच नंबर kanhaji के लिए बनाई है और वीडियो में हम ज़ीरो नंबर kanhaji के लिए ड्रेस बनाएंगे। ये ड्रेस बहुत सुंदर और बहुत आसानी से बनकर तैयार हो जाती है और इसे आप किसी भी साइज़ में बना सकती हैं। तो आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल बटन को क्लिक करना बिल्कुल ना भूलें ताकि मेरे आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, फैमिली और फ्रेंड्स में शेयर कीजिए। इस ड्रेस को बनाने के लिए मैंने चौदह नंबर का क्रोशिया हुक लिया है और थ्री प्लाई की वूल ली है। तो आइए स्टार्ट करते हैं। ज़ीरो नंबर kanhaji की चोली बनाने के लिए सबसे पहले हम चेन बनाएंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह। हमने यहाँ पर बारह चेन बनाई। बारह चेन बनाने के बाद हम जो लास्ट चेन है उसको इस तरह से होल्ड कर लेंगे और उसके बाद एक, दो और तीन, तीन चेन हम और बनाएंगे। अब जिस चेन को हमने होल्ड किया था उस चेन में क्रोशिया हुक डालकर हम एक डबल क्रोशिया बनाएंगे। डबल क्रोशिया हमें बिल्कुल छोटी हाइट का बनाना है। तो एक तीन की चेन और एक ये डबल क्रोशिया, दो हो गए। नेक्स्ट चेन में हम फिर से एक बार बनाएंगे। नेक्स्ट चेन में फिर से, तो देखिए डबल क्रोशिया हम नॉर्मली इस तरह से थोड़ा लंबा बनाते हैं, लेकिन यहाँ पर हम बिल्कुल छोटा सा छोटी हाइट का डबल क्रोशिया बनाएंगे। हर चेन में हम एक एक बार डबल क्रोशिया करते हुए लास्ट तक आ जाएंगे। बारह चेन पर बारह डबल क्रोशिया और एक तीन की चेन, तो कुल हमारे पास थर्टीन यानी तेरह डबल क्रोशिया होंगे। इस रो में हमारे पास तेरह डबल क्रोशिया आए हैं। काउंट करेंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह और तेरह। नेक्स्ट रो के लिए हम चेन बनाएंगे। चेन भी हम थोड़ा टाइट लेंगे क्योंकि हम डबल क्रोशिया छोटा बना रहे हैं। अब हम इसी जगह पे सेम प्लेस पर हम डबल क्रोशिया बनाएंगे। डबल क्रोशिया हम छोटी हाइट का बनाएंगे। नेक्स्ट चेन में दो डबल क्रोशिया, एक और दो।
हर चेन में हम दो दो बार डबल क्रोशिया बनाते जाएंगे। देखिए हमने हर चेन के अंदर दो दो बार डबल क्रोशिया बनाए हैं। अब लास्ट चेन पर आ गए हैं। लास्ट जो हमने तीन की चेन बनाई थी वहाँ पर भी हम दो बार डबल क्रोशिया बनाएंगे, एक और इसी जगह पर एक और बना देंगे। दो। तो इस रो के एंड में हमारे पास कुल 26 डबल क्रोशिया हो गए। नेक्स्ट रो में हम आर्म होल निकालेंगे, उसके लिए एक, दो और तीन, तीन चेन बनाई और अपने वर्क को टर्न किया। अब हम सेम प्लेस पर नहीं, नेक्स्ट चेन के अंदर डबल क्रोशिया बनाएंगे। डबल क्रोशिया हम उसी तरह से छोटी हाइट का बनाएंगे। नेक्स्ट चेन में फिर से एक बार, नेक्स्ट में फिर से एक बार। तो एक हमारी तीन की चेन हो गई और तीन डबल क्रोशिया हमने और बनाए, कुल चार हो गए। अब आर्म होल के लिए एक, दो, तीन, चार और पाँच, पाँच चेन स्किप करेंगे और नेक्स्ट चेन के अंदर हम डबल क्रोशिया बनाएंगे, यानी सिक्स्थ चेन के अंदर बनाया। देखिए एक, दो, तीन, चार और पाँच, पाँच चेन स्किप की। अब हम बैक के लिए आठ डबल क्रोशिया बनाएंगे। नेक्स्ट में फिर से एक बार इस तरह से हम आठ डबल क्रोशिया बनाएंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात और आठ। अब हम सेकेंड आर्म होल के लिए भी पाँच चेन स्किप करेंगे। एक, दो, तीन, चार और पाँच, पाँच चेन स्किप की और सिक्स्थ चेन के अंदर हमने डबल क्रोशिया बनाया है। नेक्स्ट में फिर से इस तरफ भी हम चार डबल क्रोशिया बनाएंगे। नेक्स्ट चेन में फिर से डबल क्रोशिया और लास्ट जो हमारी तीन की चेन थी उसमें भी हम एक डबल क्रोशिया बना देंगे।
तो देखिए हमारी इस तरह से ज़ीरो नंबर kanhaji की चोली बनकर तैयार हो गई है। इसकी शेप बहुत ही सुंदर बनकर तैयार हुई है। अब हम चोली को ज्वाइन करेंगे एक, दो और तीन। थर्ड चेन के अंदर हमने स्लिप स्टिच से ज्वाइन किया। घेरा बनाने के लिए हम आर्म होल की साइड में जाएंगे तो हर चेन के अंदर स्लिप स्टिच बनाते हुए हम आर्म होल तक पहुंच जाते हैं। अब यहाँ से हम घेरा स्टार्ट करेंगे। घेरा बनाने के लिए एक, दो और तीन, तीन चेन ली और इसी जगह पर हमने एक और डबल क्रोशिया बना दिया तो कुल दो हो गए। नेक्स्ट चेन में फिर से दो हो गए। इस चोली के एंड में हमारे पास सोलह डबल क्रोशिया मिले हैं और हर चेन में हम दो दो बार डबल क्रोशिया बनाते हुए इस राउंड को कंप्लीट कर लेंगे। राउंड पूरा करते हैं। देखिए हमने ये राउंड कंप्लीट कर लिया। अब इसे एक, दो और तीन थर्ड चेन के अंदर स्लिप स्टिच से ज्वाइन कर देंगे। अब हम नया धागा अटैच करते हैं। अब हम नया धागा ज्वाइन करेंगे स्लिप स्टिच से। धागा ज्वाइन किया, सेम प्लेस पर हम एक स्लिप स्टिच और बना देंगे। तो इस तरह से हमारा यह धागा स्टार्ट हो गया। अब एक, दो और तीन, तीन चेन लेंगे। नेक्स्ट चेन में एक बार डबल क्रोशिया बनाएंगे और नेक्स्ट चेन में दो बार, एक और इसी जगह पे एक और बना देंगे। तो देखिए पहले हमने तीन की चेन बनाई, नेक्स्ट में हमने एक डबल क्रोशिया बनाया और नेक्स्ट में दो बनाए, फिर नेक्स्ट में एक बार बनाएंगे, नेक्स्ट चेन में एक बार और नेक्स्ट चेन में दो बार, एक और इसी जगह पर हमने एक और बना दिया। यानी हमने हर थर्ड चेन के अंदर इंक्रीज़ करना है। एक, नेक्स्ट में एक बार और नेक्स्ट चेन में दो बार।
राउंड कंप्लीट कर लेते हैं। देखिए राउंड हमने कंप्लीट कर लिया। अब हम यहाँ पर एक, दो और तीन थर्ड चेन के अंदर स्लिप स्टिच से राउंड को ज्वाइन करेंगे। अब हम नया धागा अटैच करेंगे। स्लिप स्टिच से हमने धागा ज्वाइन किया और इसी जगह पर अब हम एक सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। कि इस तरह से हमने एक सिंगल क्रोशिया बना दिया। अब एक और दो, दो चेन लेंगे और यहाँ पर देखिए एक, दो और तीन, तीन चेन स्किप करके फोर्थ चेन के अंदर एक डबल क्रोशिया बना दिया। फिर से हम एक, दो और तीन, तीन चेन लेंगे। देखिए सबसे पहले हमने यहाँ पर सिंगल क्रोशिया करके और दो चेन बनाई, तो यहाँ पर एक हमारी तीन की चेन हो गई। फिर हमने यहाँ एक, दो और तीन, तीन चेन स्किप की और फोर्थ चेन के अंदर डबल क्रोशिया बनाया। डबल क्रोशिया बनाने के बाद फिर से हमने तीन चेन लिए और इस डबल क्रोशिया के अंदर से जो हमने यहाँ डबल क्रोशिया बनाया उसके अंदर से क्रोशिया हुक ले जाते हुए यहाँ पर डबल क्रोशिया बनाएंगे। एक बार बनाया, दो, तीन, चार, पाँच, छः और सात। सात हमने डबल क्रोशिया बनाए और एक यहाँ तीन की चेन हो गई, कुल यहाँ आठ हो गए। आठ डबल क्रोशिया होने के बाद फिर से हम एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात और आठ, आठ चेन लिए हैं। आठ चेन लेकर हम इस लूप को यहीं पर छोड़ देंगे और जो यहाँ हमने तीन की चेन बनाई थी, देखिए एक, दो और तीन, थर्ड चेन के अंदर हम क्रोशिया हुक लेकर जाएंगे और इस लूप को यहाँ बाहर की तरफ खींच लेंगे। तो ये इस तरह से हो गया। अब हम इसी चेन के अंदर क्रोशिया हुक ले जाते हुए यहाँ पर एक सिंगल क्रोशिया बना देंगे। इस तरह से हमारा ये लूप यहाँ पर ज्वाइन हो गया। अब हम एक और दो, दो चेन लेंगे, फिर हम इसी लूप में वर्क करेंगे। देखिए अब हम यहाँ पर जो हमने आठ चेन का लूप बनाया हम इसमें वर्क करेंगे। यहाँ पर हमने डबल क्रोशिया बनाया लेकिन उसे कंप्लीट नहीं किया, फिर से धागा लिया, फिर से हमने डबल क्रोशिया बनाया पर उसे कंप्लीट नहीं किया। अब हमारे पास तीन लूप्स हो गए, तीनों को हमने एक साथ निकाल दिया।
फिर एक, दो और तीन, तीन बार चेन लेंगे और यहाँ देखिए, यहाँ पर हमने तीन लूप एक साथ निकाले थे और लास्ट वाले दो लूप्स को उठाएंगे। लास्ट वाले दो लूप को उठाते हुए हम यहाँ सिंगल क्रोशिया बना देंगे। इस तरह से हमारा एक पर्ल बन गया यहाँ पर। फिर से धागा लिया और यहाँ पर एक डबल क्रोशिया बनाएंगे। डबल क्रोशिया बनाने के बाद एक और दो, दो चेन लेंगे और इस लूप के अंदर हम सिंगल क्रोशिया बनाकर इसे ज्वाइन कर देंगे। देखिए इस तरह से हमारी ये पत्ती बनकर तैयार हो गई है। फिर से हम एक और दो, दो चेन लेंगे और इसी लूप के अंदर फिर से डबल क्रोशिया बनाएंगे, लेकिन कंप्लीट नहीं करेंगे। फिर से धागा लिया, फिर से डबल क्रोशिया बनाया, लेकिन इनकम्प्लीट। अब तीन लूप हो गए, तीनों को हमने एक साथ निकाल दिया। एक, दो और तीन, तीन चेन ली और यहाँ जो हमने तीन लूप्स निकाले थे, तीन में से लास्ट दो लूप को उठाते हुए सिंगल क्रोशिया बना देंगे। लास्ट दो लूप को उठाते हुए यहाँ सिंगल क्रोशिया बनाया। अब इस लूप के अंदर हम एक डबल क्रोशिया बनाएंगे। एक डबल क्रोशिया बनाने के बाद एक और दो, दो चेन ली और इसी लूप के अंदर सिंगल क्रोशिया से ज्वाइन कर दिया। देखिए इस तरह से हमारी ये दो पत्तियां बनकर तैयार हो गई हैं। फिर से हम एक और दो, दो चेन लेंगे और इसी लूप के अंदर हम तीसरी पत्ती बनाएंगे। इसके लिए हमने डबल क्रोशिया बनाया, कंप्लीट नहीं किया, फिर से धागा लिया, फिर से इनकम्प्लीट डबल क्रोशिया बनाया। इन तीन लूप्स को एक साथ निकाल देंगे। फिर एक, दो और तीन, तीन चेन लेंगे और यहाँ लास्ट दो लूप को उठाते हुए सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। इसी लूप में हमने फिर एक डबल क्रोशिया बनाना है। एक डबल क्रोशिया बनाने के बाद एक और दो, दो चेन लेंगे और इसी लूप के अंदर सिंगल क्रोशिया बनाकर ज्वाइन कर देंगे। तो देखिए हमने इस तरह से तीन पत्तियां बनाई है यहाँ पर। अब यहाँ एक, दो, तीन, तीन चेन स्किप करेंगे और फोर्थ चेन के अंदर इसे सिंगल क्रोशिया से ज्वाइन कर देंगे। देखिए पैटर्न तैयार हो गया। फिर से हम एक और दो, दो चेन लेंगे और एक, दो और तीन, तीन चेन स्किप करेंगे और फोर्थ चेन के अंदर हम डबल क्रोशिया बनाएंगे। फिर से एक, दो और तीन, तीन चेन ली और इस डबल क्रोशिया के अंदर हम सात डबल क्रोशिया और बनाएंगे। तो एक हमारी ये तीन की चेन हो जाएगी और उसके बाद हमने सात डबल क्रोशिया और बनाए तो कुल आठ हो जाएंगे।
देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात और आठ, आठ डबल क्रोशिया हो गए। अब एक दो तीन चार पाँच छः सात और आठ, आठ चेन बनाई हमने। आठ चेन बनाने के बाद हम इस लूप को यहीं छोड़ देंगे और यहाँ जो शुरू में हमने तीन चेन बनाई थी तो फर्स्ट सेकंड और थर्ड, थर्ड चेन के अंदर हम क्रोशिया हुक लेकर जाएंगे और इस लूप को यहाँ बाहर की तरफ खींच लेंगे और इस चेन के अंदर एक सिंगल क्रोशिया बना देंगे। फिर से हम एक और दो दो चेन लेंगे और अब इस लूप के अंदर हम वर्क करेंगे। हाफ डबल क्रोशिया बनाया, फिर से हमने हाफ डबल क्रोशिया बनाया, तीन लूप्स को एक साथ निकाल दिया, एक दो और तीन, तीन चेन ली और लास्ट के दो लूप को उठाते हुए सिंगल क्रोशिया बनाया, फिर एक डबल क्रोशिया बनाए। डबल क्रोशिया बनाने के बाद दो चेन लेकर इसी लूप के अंदर हम इसे सिंगल क्रोशिया से ज्वाइन कर देंगे। तो इस तरह से पत्ती बन गई हमारी। दो चेन ली, कि हमने यहाँ सेकंड पत्ती भी बना ली। इसी तरह से हम थर्ड भी बना लेंगे। देखिए हमने तीनों पत्तियाँ बनाकर तैयार कर ली हैं। अब हम यहाँ नीचे एक दो और तीन, तीन चेन स्किप करेंगे और फोर्थ चेन के अंदर सिंगल क्रोशिया बना देंगे। इस तरह से बॉर्डर बन रहा है। इसी तरह से हम राउंड को कंप्लीट कर लेंगे। तो देखिए हमने ये राउंड कंप्लीट कर लिया और इसके लास्ट में आ गए हैं। अब हम एक दो तीन और चार यहाँ पर जहाँ स्टार्ट किया था वहीं पर जिस सिंगल क्रोशिया था उस सिंगल क्रोशिया के अंदर हम स्लिप स्टिच से इसको ज्वाइन कर देंगे और एक चेन लेकर धागा कट कर देते हैं।
किस तरह से हमारी ये ड्रेस कंप्लीट हो गई है। अब हम चोली की किनारी बनाते हैं। किनारी बनाने के लिए ये जो डबल क्रोशिया है चोली के एंड में हम इसमें धागा ज्वाइन करेंगे। सिंगल क्रोशिया से हमने धागा अटैच किया। अब हम हाफ डबल क्रोशिया बनाएंगे। हाफ डबल क्रोशिया के लिए पहले क्रोशिया हुक पे धागा लिया और इसी के अंदर क्रोशिया हुक ले जाते हुए धागा निकाला और अब तीन हो गए हमारे पास। इन तीनों को हम एक साथ निकाल देंगे। फिर से धागा लिया और इसी जगह पे एक और हाफ डबल क्रोशिया बना दिया। फिर से धागा लिया और नेक्स्ट डबल क्रोशिया के अंदर एक हाफ डबल क्रोशिया बनाया, फिर धागा लिया और इसी जगह पर एक और बनाया। यानी हम हर डबल क्रोशिया के अंदर दो दो बार हाफ डबल क्रोशिया बनाएंगे, एक और दो। अब हम कॉर्नर पर आ गए हैं, यहाँ पर एक चेन बनाएंगे और इसी जगह पर हम एक हाफ डबल क्रोशिया और बना देंगे। अब हम हर चेन के अंदर जो स्पेस है, हर डबल क्रोशिया के बाद का जो स्पेस है वहाँ पर एक एक बार हाफ डबल क्रोशिया बनाएंगे। हर चेन के स्पेस में नेक्स्ट में बनाया, फिर नेक्स्ट में बनाया। हर डबल क्रोशिया के बाद के स्पेस में एक एक बार हाफ डबल क्रोशिया करते हुए हम नेक्स्ट कॉर्नर तक आ जाते हैं। देखिए अब लास्ट डबल क्रोशिया तक आ गए। यहाँ पर भी हम एक बार हाफ डबल क्रोशिया बनाएंगे। उसके बाद एक चेन लेंगे और अपने वर्क को इस तरफ टर्न कर लेंगे। अब इसी में हम दो बार बनाएंगे, एक और दो। तो देखिए हमारा वर्क यहाँ से टर्न हो गया। नेक्स्ट डबल क्रोशिया है, उसमें हम दो बार बनाएंगे, एक और दो। अब लास्ट डबल क्रोशिया जो था उसमें भी हम दो बार बना देंगे, एक और दो, और एक चेन लेकर धागा कट कर देंगे। अब हम इसे पीछे की तरफ टर्न करेंगे और टर्न करने के बाद इन धागों को नॉट लगाकर सिक्योर कर देंगे।
तो देखिए ज़ीरो नंबर kanhaji की ड्रेस बनकर तैयार हो गई है। बहुत ही सुंदर और बहुत प्यारी ड्रेस बनकर तैयार हुई है। इसे हम हर साइज़ में बना सकते हैं। ये देखिए मैंने पाँच नंबर kanhaji की ड्रेस बनाई हुई है। पाँच नंबर kanhaji की ड्रेस में मैंने घेरे के लिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, छः राउंड बनाए और सेवन्थ राउंड हमने ग्रीन कलर का बनाया है। अगर हमें चार नंबर kanhaji की बनानी हो तो हम एक, दो, तीन, चार और पाँच, पाँच रो बनाएंगे और उसके बाद हम ग्रीन कलर का बनाएंगे। इसी तरह तीन नंबर kanhaji के लिए हम एक, दो, तीन और चार, चार ही राउंड बनाएंगे। दो नंबर kanhaji के लिए हम एक, दो, तीन बनाएंगे। एक नंबर kanhaji के लिए हम एक और दो राउंड बनाएंगे, उसके बाद ग्रीन का राउंड बनाएंगे। और ज़ीरो नंबर kanhaji के लिए हमने घेरे का एक राउंड बनाया और उसके बाद ग्रीन का राउंड लिया और उसके बाद हमने ये बॉर्डर बनाया। तो इस तरह से हम हर साइज़ के kanhaji की ड्रेस को बना सकते हैं, चाहे हम छोटा बनाना चाहें चाहे बड़ा। इसी तरह से घेरे को छोटा और बड़ा करके हम kanhaji की ड्रेस को बना सकते हैं। आशा करती हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट सेक्शन में मुझे राधे राधे लिखकर ज़रूर बताइए कि आपको ये कैसा लगा। यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं, आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि मेरे आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। Thank you for watching and thank you for your support. Radhe Radhe.